आज हम राजस्थानी chawla fali ki sabji बनाएंगे। ये सब्जी किस किस को पसंद है मुझे ज़रूर बताना। मेरी तो फेवरेट है और हैदराबाद में बहुत कम होता है कि ये वाली फली मिलती है, तो जब मिलती है तो मैं अपनी पसंद की रेसिपी ज़रूर बनाती हूँ। चलिए आज आपके साथ भी शेयर करती हूँ। मोटी वाली जो फली है उसका हम दाना निकाल लेंगे और बाकी जो पतली वाली है उसका आगे पीछे का हिस्सा कट करके हम इसे इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इसमें हम प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची कुछ यूज़ नहीं करने वाले हैं, टमाटर भी यूज़ नहीं करेंगे। दो बड़े चम्मच तेल में थोड़ा सा जीरा हींग डाल दिया। जैसे क्रैकल होने लगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल के मिक्स करेंगे। फ्लेम एकदम कम कर देनी है अभी। अब हम इसमें chawla fali डालेंगे, साथ ही में एक चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे तब तक पका लेना है जब तक कि chawla fali सिक्सटी परसेंट तक कुक नहीं हो जाती। अभी हमें इसे एकदम नहीं पकाना। जब ये सिक्सटी परसेंट तक कुक हो जाए ना तब हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। जैसे मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है, नॉर्मल डाल रहे हो तो एक चम्मच डालिए। डेढ़ चम्मच ही मैंने धनिया पाउडर डाला है। मिक्स करेंगे और वापस से कवर करके हम इसे दो मिनट के लिए और पका देंगे ताकि सब्जी ऑयल रिलीज़ कर दे। फिर खटाई के लिए इसमें हम डालेंगे काचरी का पाउडर। जो हरा वाला काचरा आता है ना उसको पील करके उसे पीसेस में कट करके धूप में सुखाया जाता है, फिर उसका पाउडर बनता है। ये खटाई भी देगा, साथ ही में सब्जी को थोड़ी बाइंडिंग भी देगा, मतलब ग्रेवी भी देगा। तो ये डाल रही हूँ, आप टमाटर की डाल सकते हो, बट chawla fali के साथ काचरी का जो कॉम्बिनेशन होता है ना वो बहुत अमेजिंग होता है। थोड़ा सा पानी डाल के हाई फ्लेम पे हम इसे एक मिनट तक पकाएंगे। लास्ट में बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हो। मिक्स करेंगे और ये देखिए हमारे यहाँ पे बहुत ही टेस्टी सी chawla fali ki sabji तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म खाइए, गर्म रोटी या ठंडी रोटी के साथ में ये बहुत टेस्टी लगता है। एक बार अगर आप इस तरीके से बनाओगे ना ये सब्जी आपकी फेवरेट हो जाएगी, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। रेसिपी को सेव कर लेना, शेयर कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।